नमस्कार दोस्तों मैं प्रदीव कुमा टुटूल बेफसाइट.com में आप सबका स्वागत करता हूं दोस्तों हम देखने टाइप स्क्रिप्ट की स्रीज और प्रिविएस वीडियो में हमने देखा था फंक्संस क्या होते हैं फंक्संस के टाइप कितने होते हैं और किस तरीक चैनल पर जाएंगे और चैनल पर जाएंगे और चैनल पर प्लेलिस्ट का ओप्शन है प्लेलिस्ट पर क्लिक करेंगे तो आपको यह वाला प्लेलिस्ट जो टाइप स्क्रिप्ट का है यहां पर दिख जाएगा इसके अंतर सारे वीडियो आपको मिल जाएंगे ठीक है आज अब अगर हम आते हैं अपने definition पे तो यहां पे देखिए मैंने कुछ point लिखे हुए हैं जो कि पहला definition है हमारे पास the type skipped number is a primitive data type that stored the number as double precision 64 bit number ठीक है अगर आपसे पूछा है कि type skipped जो number वो किस type का data type होता है तो यह primitive data type और कितने character 64 bit number यहां पे store होता है ठीक है ओके अलनंबर आर रिस्टॉर्ड एजफ फ्लोटिंग पॉंट नंबर जितने भी नंबर सभी वोता है जिसका पेस होता है है अब यहां पर बात आती है कि नंबर में मैक्सिमम मेल्यू हम कितना स्टोर कर सकते हैं ठीक है largest possible value कितनी हो सकती है तो यहाँ पर देख रो maximum largest value जो हमारी होती है 1.7976 मतलब यहाँ तक यह value जो है इतना है पढ़ना बहुत critical है तो यहाँ पर समझे लिजे इतनी value हम इस्टोर कर सकते हैं अगर आप पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं minimum हम कितना कर सकते हैं वो हमारे पास value है यह 5e-324 इतनी value minimum हम इस्टोर कर सकते हैं और maximum हम इतना है अगर इससे आपको check करना है कि यह सही है या गलत है तो उसके लिए हम आते हैं editor पर अपना और यहाँ पर देख रो मैंने फाइल बनाई है तो इसमें simple हम क्या करेंगे एक console.log और इसके अंदर हम लिखेंगे number यहाँ पर देखिए num टाइप करेंगे तो यहाँ पर आजा क्योंकि number constructor यहाँ पर हमारे इस editor में जो कि VS code में है इसमें आपका already होता है तो यह numbers आ गया dot करेंगे तो आप देखिए कितने टाइप के information यहाँ पर आपको property मिल जाएगी यह सारी property है तो property में हमें क्या चाहिए max value और minimum value चाहिए तो सिर्फ अब max value की यहाँ पर निकाल लिए ठीक है same copy करते हैं इसको और नीचे paste करते हैं और यहाँ से निकालते है minimum value तो maximum value है minimum value है dot minimum value यह value हमें चाहिए save करेंगे save करने के बाद आपको पता है tsc और numbers ठीक है dot ts और dash w लगा देंगे ताकि हो जो भी हम changes करें है automatic compile हो यहाँ पर save होता रहे और compile हो जाए एंटर करेंगे तो जैसे ही करेंगे यह compile हो जाए complete comply होने के बाद हम देखिए compile हो गया changes भी हो गया ठीक है file भी generate हो जागा js file अब यहाँ पर सीधे हम करते है node और यहाँ लिखते है numbers करेंगे तो यह देखिए maximum value आगी minimum value आगी आप compare चेक कर सकते हैं इससे और इससे तो आपको clear होगा ठीक है number types अब कितने होते हैं यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर definition है यहाँ पर देखेंगे number जो होता है numeric value हमारा सुकता है number जो कि हम define करते हैं लेट एक variable बनाते हैं उसको define करते हैं कि यह variable किस type का होगा number string तो यहाँ पर हम number के बात करते हैं तो इसको define करने का तरीका sign value का मतलब निगेटिब number भी हो सकते हैं जैसे minus 10, minus 20, minus 30, unsigned value यानि कि positive 10, 20, 30, 40 यह भी हो सकते हैं ठीक है तुरनों type के number हमारा पास अगर number में हम यहाँ पर पास करेंगे तो accept करेगा floating point भी हो सकता है यानि 4.5, 6.5, 8.5 कुछ भी हो सकता है floating point में double भी हो सकते हैं जैसे देखरो 505.605, 605.705, 605 यह भी हो सकते हैं double value भी हो सकते है decimal भी हो सकता है 1.5, 6, 7, 8, 9, 10 आगे कहां तक up to 29 प्लेस तक हमारे पास decimal की value इस्टोर होती है decimal के बाद 29 value हम add कर सकते हैं या पर उसके बाद exponential होती है जो कि exponential value है अगर इसको आप calculate करेंगे इसकी value print कराएंगे तो आपको 2000 यहाँ पर print होगा कैसे 2 हमारा हो गया into e का मतलब होता है exponential यानि की 10 इसको count करके चाहिए e के power 3 यानि की 10 के power 3 exponential e3 का मतलब हो गया power और इसको by default a decimal होता है तो 10 के power 3 ठीक है तो 10 को 3 times multiply किया तो total value generate हो इसको हम में print कराएंगे दिखांगो तो आपको clear हो ठीक है तो चलिए इसको भी समझेंगे binary value को हम print कराएंगे यह value है suppose तो इसकी क्या value होगी इस value को अगर हम print कराएंगे तो number में इसकी क्या value होगी वह भी आपको पता चले होके आगी वह भी आपको पता चले सबसे पहले एक variable बनाया हमने जिसका कि नाम दिया मालो मैंने salary हम इंपलोई ज्याज़ता लोग जो लोग देख रहोंगे ठीक है तो salary हमारा क्या है एक number type ठीक है जो कि float भी हो सकता है sign भी हो सकता है unsign हो सकता है ठीक है तो अभी हम बात करते हैं यहां पर हमने इसको सेफ किया तो यह देखिए हमारा यह तरीका है नंबर डिफाइंड करने का ठीक है अगर कोई वेरियेवल डिफाइब का होना चाहिए उसके लिए इस तरीके से हम डिफाइंड कर सकते हैं अब इसके अंदर यूह थैसे नहीं है कि हम इसमें आज चाहे कि पास करें और यह पास पहली पर नहीं है थृक है तो पहला चीज़ा नमबर डिफाइंड के रहा तो उसमें जो तरीके भूचा रहा को की आप करीज बैलीप और यह तरीक हलता या फिर क्लोची था है इक कोकेलों आपका डेसिम्मल हो सकता है याने कहीं थाउजन्ट 0.9 हो सकता है है या फिर सालरी है कि एक कवलटो माइनस लिग्स सकता है exhibit कर सकता है सेको एकवल्यों ब葉 सकता हैं जो कोपर कर रहे है ठीक है इत São कि मिमल, फलोटिंग, डोनों में हो सकती है अगर मैं इसको इसको पास करें हम यहां पर अजय एकसłeक कर तो भी है mismal की जगह हम बाइंडरी को पास करें वह दे जर घुए अजय कर रहे हं कर दोहीं कि उपके है कि हम धुबहे हैος हुई Ami इतने टाइप्स के हमारे पास नंबर हो सकते हैं जिसको के हम डिफाइन करते हैं अब मैंने बताया कि अगर हमें प्रिंट कराना है इसकी वैलू देखनी है कि क्या यही आ रहा है तो मैं आपको इसको मैं करते हूं इसमें हम सिध्य पास करनेंगे ठीक है सेफ करते हैं जाएगा अब यहां पर रन कराके देखें जो कि मैंने बताया था अगर इसका 5 करेंगे यहां पर 5 तो इसका यहां पर यहां पर प्रिंट करानी हो तो इस तरीके से हम करा सकते हैं यहां को क्लियर होगा अगर हम बाइनरी की बात करते हैं अगर बाइनरी की वैलू चेक करनी है तो तो simple इस code को गया है और यहां पर paste करके सेख करके चेक कर लेते हैं यहां पर आए नमबर किया देखिए इसकी वैलू एक्चुल वैलू इसकी 10 है 10 को बाइनरी में convert करते हैं तो यह value हमें return होती है ठीक है उसी तरीके से अगर कोई hexadecimal है उसकी value देखनी है तो simple आएंगे यहां पर लिखेंगे console कराएंगे save करेंगे save करने बाद changes done हो गया रण किया तो यह देखें इसकी actual value value जो hexadecimal में है वो यह है किक है अगर यह actual value करें इस hexadecimal value को convert करें नंबर में तो नंबर किया होगे 6400453 इसको अगर hexadecimal करेंगे तो यह आएगा तो यह हमारा तरीका होता है hexadecimal में convert करने का clear तो इस तरीके से value हम restore करते हैं कितने types के अब methods को थोड़ा सा यहां पर देख लेते है exponential अगर मुझे किसी value को exponential में convert करना है तो इस तरीके से कर सकते है इसके आगे लगा कर यानि कि जो मैंने बताया किया आप यहां पर देखिए आते हम वापस editor पर यहां पर तो हमने जो convert किया था जो कि क्या था 2E3 ठीक है इसको convert किया था तो कितना आया था 2,000 लेकिन अगर मैं अभी यहां पर 2,000 लिखता हूं इसको मुझे exponential में convert करके देखना है तो हम कैसे करेंगे उसके लिए simple हम यहां पर लिकेंगे salary dot to exponential ठीक है simple save करेंगे अब रन कराते हैं कि देखिए 2E3 प्लस 3 प्लस 3 का मतलब 2E3 ठीक है आ गया तो कुल मिलाके आपको पता चल गया कि salary को हम अगर 2,000 को अगर exponential में convert करेंगे तो कौन सी value प्रिंट करेंगा जो कि हमने उपर में देखा था यह ठीक है और इससे अगर convert करके देखेंगे तो भी आपको data मिल रहा है यानि कि दोनों चीज़े सही है perfect है सही जा रही है clear अब मुझे क्या है कि suppose मान के चले यहां पर मैंने मैं चाहता हूं कि मुझे जो print value वह सिर्फ एक decimal प्लेस तक हो मुझे आगे की value नहीं चाहिए या फिर स्यागा और भी ज्याद़ हो सकती है कुछ भी हो सकता है तो वह नहीं चाहिए मुझे सिर्फ वह जो value चाहिए यह चाहिए इसके एक तक चाहिए या दो चाहिए तिन तक चाहिए तो अगर मुझे value करनी है तो वह कैसे करूं तो उसकी लिए simple हमारे पास होता है dot fixed to fixed अगर अब सिर्फ यहां पर कोई parameter पास नहीं करते हैं ध्यान दिजेगा अगर यहां कोई parameter पास नहीं करते हैं तो यह decimal से पहले तक की value count करेगा और यह भी चेक करेगा कि decimal के first place प तक का प्रिंट करना है यह तो यहां पर 1 किया है यहां पर मैंने parameter two pass कर दिया अब तीनों value हम print करांकर देख लेते हो तो अब देखरो 2001 किया क्योंकि मैंने बताया था कि अगर 5 से ज्यादा है तो यहाँ है 5 से ज्यादा या 5 है तो भी आपको यहाँ पे एक increment करके देगा अब decimal के one place तक की value प्रिंट करनी थी यानि के 8 तक की करनी थी तो अगला point देखेगा कि अगला value जो है 5 से या 5 तो नहीं है 5 से ज्यादा या 5 तो नहीं है अगर है उस condition से नीचे है तो यहाँ पर 5 में एक increment करके 6 नहीं करेगा सिर्फ 5 तक प्रिंट करेगा दिखा देता हूं में आपको यह दिखिए 5 दिया इसको 6 नहीं किया उससे पहले तक की value को एक कर रहा था बट 5 वाले case में नहीं किया क्योंकि वह value 5 से नीचे है तो आई हूप आपको यह दोनों clear होंगे ठीक है तो exponential आपको समझ में आ गया fix समझ में आ गया अब हम बात करते हैं पार्स इंट और पार्स फ्लोट का इसका क्या यूज है तो suppose मान के चलिए आप हम लोग क्या करते हैं कोड करते हैं ठीक है उसमें value भी define करते हैं जहां पर हम multiplication डिवीजन या फिर उस तरीके की value होती है करनी होती है तो देखो क्या होता है ठीक में क्या होता है प्लस करने के लिए हम क्या करते हैं लेकिन दो स्ट्रिंग को एड़ करना हो तो भी हम प्लस साइन का यूज करते हैं ठीक है उसको अगर लगा कि यह string है तो अगर type defined है तो इस तरीके से कर देता है उसको string में add कर देता है तो उससे बचने के लिए हम क्या करते हैं simple console.log ठीक है अगर मैं करूं और मुझे अगर इस print को यह value मैं रही है मैं क्या चाहता हूं कि सिर्फ integer value हमारा addition हो और उसको integer में convert करना हो तो हम simple यहां से लिखेंगे parse int parse int में अगर इस value को parse करते हैं salary को ठीक है तो देखें यहां पर थोड़ा सा कुछ चीज़ दिखेगा error ठीक है save करते हैं अब इसको print कराता हूं देखें यहां पर क्या आगया अगया अर्गुमेंट of type number is not is unable to parameter the type of string यानि कि parse int हम नहीं क आगर इसको मैं string में ऐसे पास करूँ कि या फिर या फिर हम इस value को इस ट्रिंग में convert कर दें तो उसके लिए क्या होता है salary यानि कि इस value को हम string में convert कर रहे हैं ऐसे करेंगे अब यह value string में आ जाएगी और देन हम इसको print कराएंगे तो देखिए क्या value प्रिंट करता है इसको मैं clear करता हूँ कि देखिए 2000 प्रिंट किया decimal के बाद की value हटा जा क्योंकि integer हमारे पास क्या decimal value नहीं store करता है integer में सिर्फ without decimal value होती है इसलिए इसने क्या क्या integer में convert किया इस value को तो आपको 2000 दिया और यह string में सबसे पहले string में convert किया तो string में convert जैसे ही किया इस value को तो इस value अगर हम कहें तो इसकी value क्या होगी अगर मुझे सिर्फ इसका string प्रिंट कराना हो तो देखाता हूँ अगर मैं यहां से अटा दू ठीक है यहां से यह string है ऐसे प्रिंट हो रहा है मतलो string है अगर कोई number होता है तो वह color हो जाता है clear आपको छीक है एक float point करना होता है तो simple parse इंट की जगह parse float करते तो आपको क्या देता floating point नमबर यह सारा का सारा देता आपको दिखाते हैं यह आर एसी पास किया और यहां पर code से बढ़ा दिया save करेंगे अब यहां पर देखिए यहां पर देखिए string था तो color नहीं था लेकिन अब float में पास कर रहे हैं तो यह नमबर हो गया तो यह नमबर को color दे दिया आपको समझ भागया floating point क्या होता है किस तरीके से अगर हमें किसी value float में string को करना है तो कैसे करेंगे integer में convert करना है तो कैसे करेंगे किसी value को ठीक है यह हम parse into float का mostly case calculation के time पर हम यूज करते हैं जब कोई addition subtraction multiplication इस तरीके की value करते हैं दो value के बीच में 3-4 तो हम mostly use करते हैं ताकि अगर मालो कहीं string को value मिल रही है तो उसको भी convert करके इस तरीके से हमारा नमles के या फिर number में convert कर गया क्लिए को यह हो गया क्लाव को खता है तो आज इस वीडियो में clear लोगा हो गए इसमें कोई doubt नहीं होगा अगर अभी भी कोई doubt है तो कमेंट किजिएगा वीडियो में मैं कोशिश करूँगा जितना जलदी हो सके आपको रिपलाइक करने का अगर ये वीडियो समझ में आया अगर अच्छा लग आपको तो प्लीज वीडियो को लाइक करें दोस्तों के साथ सेर करें चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फिर के लिए ही रुकते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक को बात करेंगे तो तक लिए बाई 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 टेक केर अपना ख्याल रोड़ी